दोस्तों, sperm donor या sperm डोनेट करना, यह शब्द या नाम अक्सर आपने सुना होगा। जैसे ब्लड donor होते हैं या ब्लड डोनेट किया जाता है और जिस व्यक्ति को आवश्यकता होती है वह उस ब्लड को लेता है, वैसे ही sperm donor होते हैं और जिसे आवश्यकता होती है वह उसका यूज करता है, या जिन महिलाओं को ज़रूरत होती है वह कृत्रिम तरीके से उस sperm का उपयोग करती हैं और मां बनने का सपना पूरा करती हैं। दोस्तों, आज की कहानी एक 48 वर्ष के ऐसे शख्स की है जिसने अमेरिका से लेकर एशिया तक अपना sperm डोनेट कर चुका है और अभी की तारीख में उसके sperm से 10 महिलाएं गर्भवती हैं जो उसके बच्चों को जन्म देने वाली हैं। उनके कई देशों में अभी तक 165 बच्चे हैं और दिलचस्प बात यह है कि उनका सबसे पहला और बड़ा बेटा आज 20 साल का हो चुका है। नमस्कार दोस्तों, मैं पंकज गोस्वामी हाजिर हूं एक नई और दिलचस्प कहानी के साथ। आज की कहानी सुनाने से पहले आपसे एक गुजारिश है कि अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो कृपया वीडियो को लाइक कर चैनल को सब्सक्राइब तथा फॉलो अवश्य करें ताकि हमारा मनोबल यूं ही बढ़ता रहे। लौटते हैं अपनी कहानी की ओर। दरअसल आज की यह कहानी अमेरिका से है। अमेरिका के ब्रुकलिन में एक 48 साल का व्यक्ति रहता है जिसका नाम एरी नेबल है। एरी नेबल एक कॉलेज में मैथ के प्रोफेसर हैं और पूरी दुनिया में उनके 165 बच्चे हैं। एरी नेबल अभी तक कुंवारे हैं और वह sperm डोनेट करने का काम भी करते हैं। उन्होंने अब तक अमेरिका, यूरोप, एशिया और अफ्रीका सहित दुनिया के कोने-कोने में जरूरत जरूरतमंद महिलाओं को sperm डोनेट कर चुके हैं। इसी कारण एरी नेबल को स्पर्मिनेटर के नाम से भी जाना जाता है। दोस्तों, 16 जून को फादर्स डे मनाया गया, पर उससे 4 दिन पहले यानी 12 जून को नेगल के 165वीं संतान का जन्म हुआ था। नेगल के अनुसार जब वह 50 वर्ष के हो जाएंगे तो sperm डोनेट करना छोड़ देंगे, क्योंकि उन्हें लगता है कि 50 की उम्र में sperm डोनेट करने से ऑटिज्म जैसी मानसिक बीमारी हो सकती है। दोस्तों, एरी नेबल के 56 बच्चे न्यूयॉर्क में, 20 न्यू जर्सी और 13 बच्चे कनेक्टिकट में हैं। इसके साथ ही उन्होंने कनाडा, इजराइल, जिम्बाब्वे और लॉन्ग आइलैंड में भी sperm डोनेट कर चुके हैं। इन सब में सबसे बड़ी और ख़ास बात यह है कि जो महिलाएं अभी उनके sperm से गर्भवती हैं उन महिलाओं की संख्या 10 है और वह सभी 10 महिलाएं जुलाई 2024 और अगस्त 2024 के बीच बच्चों को जन्म देने वाली हैं। नेगल प्रत्येक सप्ताह में एक से दो महिलाओं को अपना sperm डोनेट करते हैं और इसके लिए कई क्लिनिक्स और अस्पतालों के संपर्क में रहते हैं। नेगल की खास बात यह है कि अपने 165 बच्चों में से 100 से ज़्यादा बच्चों के वह संपर्क में हैं और सबसे बड़ी चीज़ यह है कि sperm donation के जरिए पैदा होने वाला उनका पहला बेटा आज 20 साल का हो चुका है। बहुत बार नेगल के साथ ऐसा भी होता है कि sperm लेने के बाद उनके बच्चों की मां संपर्क में रहने से इनकार भी करती हैं, लेकिन नेगल उन महिलाओं के लिए इस विकल्प को खुला रखते हैं, क्योंकि कई बार ऐसा होता है कि बच्चा पैदा होते ही उन महिलाओं का इरादा बदल जाता है। नेगल के मात्र 34 बच्चे ही ऐसे हैं जिनसे उनकी मुलाकात अभी तक नहीं हुई है। नेगल सबसे ज़्यादा उन्हीं बच्चों से मिल पाते हैं जो अमेरिका में ही रहते हैं। नेगल की ऑफिस की दीवारें उनके बच्चों की तस्वीरों से भरी पड़ी हैं। एरी नेबल अपने बच्चों के नाम, डेट ऑफ बर्थ, एड्रेस और यहाँ तक कि उनके कॉन्टैक्ट नंबर का भी रिकॉर्ड रखते हैं। फादर्स डे के मौके पर दुनिया भर में मौजूद उनके बच्चों के द्वारा तोहफे हमेशा मिलते रहते हैं। दोस्तों, नेगल अभी तक शादी नहीं किए हैं और अपने लिए एक जीवन साथी की अब तलाश में है। एक सौ पैंसठ बच्चे होने की वजह से बहुत सी महिलाएं उनके साथ रिलेशनशिप में आने से कतराती हैं और उन्हें डेट भी नहीं करना चाहती, पर नेगल को उम्मीद है कि जल्द ही उनको अपना एक सही लाइफ पार्टनर मिल जाएगा। तो दोस्तों, आज की यह अजूबा और दिलचस्प इंसान एरी नेबल की कहानी आपको कैसी लगी कमेंट में हमें अवश्य बताइएगा। साथ में अपना और अपनों का ख्याल रखिए। मुझे दीजिए इजाज़त, फिर मिलते हैं किसी और वीडियो में एक नई कहानी के साथ। नमस्कार।